अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं sabzi pulao, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही लजीज बनने वाला है। इसको बनाने के बाद आप चिकन पुलाव भूल जाएंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा, कोई स्टेप मिस ना कीजिएगा। और मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले जाके ये नेक काम कर लें और सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरे पास है एक किलो चावल, तो उसके लिए मैंने लिए हैं दो प्याज बड़े साइज़ के, ठीक है। उसके लिए दो कप ऑयल लिए फुल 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 भर के ऑयल। ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाएगा तो उसके अंदर हम अपने खड़े मसाले कुछ ऐड करेंगे, जिसमें होंगे चार पांच लौंग होंगे, आठ दस काली मिर्च होगी, दो मोटी इलायची, ठीक है, दालचीनी के चार पांच टुकड़े और जावित्री हाफ टी स्पून, ठीक है। ये हमने इसमें ऐड करनी है। हल्का सा ऑयल जब हमारा बबल्स बनना स्टार्ट हो जाएगा, इसको आप जब इस स्टेज पे ऐड करेंगे तो इससे आप देखिएगा आपके चावलों का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा मज़े का आने वाला है। ऐसे लगेगा जैसे चिकन पुलाव बना है आपका। इस स्टेज पे गरम मसाला ऐड करने से ये होता है कि आपके फुल चावलों में पूरा गरम मसाले का टेस्ट आ जाता है और ये बहुत ही जायकेदार चावल बनते हैं। प्याज गोल्डन करने तक हम इनको फ्राई करेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर अपना जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट आपने टू टेबल स्पून इसमें ऐड करना है। जिंजर गार्लिक पेस्ट का जब अरोमा आना स्टार्ट हो जाए, एक मिनट फ्राई करने के बाद हम इसके अंदर अपने तीन दरमियाने साइज़ के टमाटर काट के डाल देंगे। टमाटर रफली मैंने काटे हैं क्योंकि इन इन्होंने आप मैश हो जाना है अंदर जाके, तो इसलिए ज़रूरत नहीं है फ़ाइन चॉप करने की। आप रफली काट लें या जैसे आपको कटिंग टमाटर की पसंद है आप वैसे कर लें। इसमें डाल के तो इसको दो तीन चक्कर अच्छे से चावलों का चम्मच चलाएं। अगर आपको लगता है कि आपका मसाला जलने वाला है तो उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करें। और अभी हमने इसमें मसाले ऐड करने हैं, तो ये देखिए हमारे पास है काली मिर्च है, एक चम्मच मैंने काली मिर्च ली थी और एक चम्मच मैंने ली है khushk dhaniya, ठीक है। इसको मैंने अच्छी तरह से पाउडर बना लिया है। और ये मेरे मसाले हैं जो मैं चावल में डालने लगी हूँ, जिसमें मैंने एक चिकन क्यूब लिया है, Knorr का पुलाव क्यूब, दो चम्मच मैंने लिए हैं नमक, हस्ब ज़ायका मैंने डाल डाला है, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। darra mirch जाएगी दो चम्मच, और जो kali mirch और khushk dhaniya का मैंने पाउडर बनाया था वो एक चम्मच भर के डाला मैंने इसमें, टेबल स्पून।
इसको अच्छी तरह से हम मिक्स करके मसाला अच्छी तरह से तैयार करेंगे। पाँच मिनट तक लगातार आप इसमें चम्मच चलाते रहें और मसाला आप अच्छे से भून लें। जब मसाला हमारा अच्छे से भून जाएगा तो हम इसमें अपनी सब्ज़ियाँ ऐड कर देंगे। सब्ज़ियाँ आप अपनी मर्ज़ी की ले सकते हैं। मैंने तीन सब्ज़ियाँ ली हैं जिसमें आलू, मटर और गाजर है। तो इनको आप अपने हिसाब से कटिंग करके तो चावलों में के मसाले के अंदर ऐड कर दें और इसको ज़्यादा आपने नहीं पकाना। सब्जियों को इनके ओरिजिनल कलर्स ही हमें चाहिए, तो इसलिए हम इसको सिर्फ और सिर्फ तीन से चार मिनट तक इसको पकाएंगे और उसके बाद हम इसके अंदर अपना नेक्स्ट स्टेप ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा मैं सब्जियों को ओवर कुक नहीं करूँगी। अगर आपको ओवर कुक सब्जियां पसंद हैं तो आप इसमें इस स्टेज पे थोड़ा सा पानी ऐड कर दें और पानी ऐड करके इनको अच्छी तरह से गला लें। तो मैंने तीन से चार मिनट ही कुक किया था और मेरे एक किलो चावल थे जिसमें मैंने अपने चावलों की रेशो के हिसाब से पानी ऐड कर दिया है। चावलों के पानी का मेरा बॉयल आ चुका है। अब मैं इसमें चावल ऐड करूँगी और चावल ऐड करने के बाद मैं आपको बताती हूँ इसमें नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर साथ साथ कर दिया करें और व्यूज़ बहुत ही कम आते हैं चैनल पे, तो मेहरबानी करके जितने व्यूअर्स, जितने सब्सक्राइबर्स हैं मेरे, कम अज़ कम उतने व्यूज़ तो आया करें एक वीडियो के ऊपर। आप ये देखें, इस स्टेज पे आपको मेरे चावलों में जो vegetables का कलर है बिल्कुल ओरिजिनल नज़र आ रहा होगा, क्योंकि मैंने इसको ओवर कुक नहीं किया था। तो मैंने थोड़ा सा धनिया काट के रखा हुआ है, हरा धनिया, मैं ये भी चावलों में डालूंगी, थोड़ा सा टेस्ट आ जाएगा इससे, बहुत मज़े का अरोमा आता है चावलों के अंदर। अगर आपके पास मिंट है तो आप पुदीना भी इसमें ऐड कर सकती हैं स्टेज पे। बिल्कुल फ्रेश मटर का कलर आ रहा है इसमें। मैंने अभी नमक चखा है, इसके अंदर मुझे थोड़ा सा नमक कम लगा है, इसलिए मैंने थोड़ा सा नमक और ऐड किया है। तो आप भी इस स्टेज पे नमक ज़रूर चेक कर लिया करें। बहुत से लोगों को कंप्लेंट होती है कि हमारे चावलों में नमक पूरा नहीं होता, तो वो वजह ये होती है कि आप लोग पानी में नमक चेक कर लेते हैं, पानी में नमक नहीं पता चलता। आप जब भी चावल ऐड करें चावलों के पानी के अंदर, जैसे ही चावल ऐड करते हैं तो उसको दो मिनट पकाने के बाद आप नमक चखा करें, ताकि जब वो चावलों का पानी और चावल आपस में मिक्स होके बॉयल आ जाता है उनके अंदर, तो फिर नमक की रेशो सही से पता चल सकती है। उसके अलावा नमक नहीं पता चलता, उसके अलावा नमक कम या ज़्यादा हो जाता है। इसलिए आप जब पानी में चावल ऐड करते हैं तो उस टाइम नमक चेक किया करें, उस टाइम आपकी बिल्कुल एग्जैक्ट रेशो पता चलेगी नमक की, और फिर किसी को कंप्लेंट नहीं होगी कि उनके चावलों में नमक कम है या ज़्यादा हो गया।
तो बस हमारे लास्ट स्टेप्स ही चल रहे हैं इस वीडियो के। हमारा पानी खुश्क हो गया है चावलों का और अब हम इसको दम पे लगा देंगे और उसके बाद फिर आपको अपने चावलों की फाइनल लुक दिखाएंगे कि हमारे चावलों का क्या रिज़ल्ट आया है। इस टाइम तक आप देख लें बिल्कुल चावलों का बिल्कुल फ्रेश कलर आ रहा है, vegetables का भी और rice के इतना ज़बरदस्त सा वाइट वाइट कलर आ रहा है। तो चावल भी इंशाल्लाह ऐसे ही बनेंगे। कम अज़ कम दस मिनट मैंने दम दिया चावलों को और ये देखें इतना ज़बरदस्त सा कलर आया है चावलों का, माशाल्लाह बहुत ही जायकेदार और बहुत ही लजीज चावल बने हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये recipe और मुझे ज़रूर कमेंट से बताइएगा। मेरे channel को लाइक subscribe नहीं किया तो उसको लाइक subscribe करें और, और अपनी दुआ में याद रखिएगा। Thank you so much for watching.